हेलो गाइज, आज हम बनाने वाले हैं बूंदी का रहता, इसके लिए हम लेंगे 250 ग्रम दही, उसमें आदा गिलास पानी मिलाएंगे, अब उसको हम मिक्स कर लेंगे, आप चाहो तो इसे ग्राइंडर में भी मिक्स कर सकते हैं, अब इसमें हम डालेंगे स्वाधन सार नमक, अब इसमें डालेंगे आदा चम्मस सक्कर, अब इसको मिक्स कर लेंगे, अब मैंने लिया है एक पैकेट राजपूर बूंदी, आप कोई भी बूंदी ले सकते हैं, इसे मैं दही में 10 से 15 मिट तक भीगने के लिए रख दूँगी, तब तक मैं तड़के की तयारी करती हू अब मैंने लिया जीरा और 2-3 सूखी मिर्च, अब मैं एक बड़ा चम्मस लूँगी, इसमें 2 चम्मस तेल डालूँगी, अब जीरे को मैं तेली में लेके इसको मलूँगी, जिसे मेरे जीरे का स्वाथ अलग ही आएगा, अब इसको मैं गरम तेल में डाल दूँगी, और देखी, मेरे तड़का तैयार हो गया है, अब मैंने जो दही रक्ताऊ स्में इसको डाल दूँगी, धक दूँगी, ते्खी ये मेरे तड़का किता उभर कर आया है, अब मैं इसको मिक्स कर लूँगी, मेरा रायता तैयार है अब मैं इसमें कटा हुआ धन्या डालूंगी और इसमें कलर के लिए कलर मिर्च पॉडर डालूंगी देखिए मेरे रायता बनकर तैयार हो गया है आप भी इसे घर में ट्राय कीजिए और बताइए कि ये कैसा बना है अब मेरे रायता बना है